हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आप सभी को पता है कि E-navatra की बुक से हम करंट अफेयर डेली करते हैं सॉल्व क्वेश्चन उसके। तो यहाँ पर आज हम जो पढ़ेंगे दिवस पढ़ने वाले हैं, इम्पोर्टेंट दिवस होने वाले हैं। यहाँ पर सारे दिवस को देख लीजिएगा क्योंकि अब नॉर्मल दिवस एग्जाम में नहीं आते हैं, वो क्वेश्चन आते हैं जो कि हमें पता ही नहीं होता कि ये दिवस भी होता है। इसलिए यहाँ पर इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ये वीडियो सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। विश्व सतत परिवहन दिवस, ठीक है, ये सुना है आपने कभी? तो यहाँ पर सुन लीजिए आज। तो इसको sustainable world sustainable transport day, ठीक है, इसको जो है 26 नवंबर को मनाया जाएगा। 26 नवंबर को मनाया जाएगा। और किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसकी घोषणा की है। और कब से मनाया जा रहा है? मई 2023 में इसकी घोषणा हुई है, तो पहली बार इसको मनाया जाएगा 26 नवंबर 2023 को। तो इसको याद रखिएगा कि ये पहली बार मनाया जा रहा है और मई में इसकी घोषणा हुई और 26 नवंबर को इसको मनाया जाएगा, ये दिवस 26 नवंबर को, और तो इसलिए इम्पोर्टेंट है। इसका उद्देश्य क्या है? परिवहन स्थिरता से संबंधित मुद्दों के बारे में लोगों को जागरूक करना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस इम्पोर्टेंट है। तो ये दिवस कब मनाया जाता है? तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये 18 मई 2023 को मना लिया गया है और इसका विषय था संग्रहालय संपोषणीयता और भलाई। उद्देश्य क्या है? लोगों को संग्रहालयों के प्रति जागरूकता फैलाना और इन्हें संग्रहालय में जाकर अपने इतिहास के बारे में जानने के लिए प्रेरित करना। ठीक है, ये दिवस जो है वो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम के द्वारा 1977 से मनाया जा रहा है, जबकि हम लोगों को, मुझे तो भाई नहीं पता था, मैं तो पहली बार सुना इसका। ठीक है, अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। आई सी ओ एम क्या चीज़ है, जिसके जो ये जो है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम, इसकी स्थापना 1946 की हुई थी। पेरिस फ्रांस में इसकी जो है मुख्यालय है और ये संग्रहालय और संग्रहालय पेशेवरों का एक संगठन है। अगला है शांति के साथ रहने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 16 मई को मनाया जाता है। ठीक है, 16 मई 2023 को। और इसको घोषणा जो हुई थी वो 8 दिसंबर 2017 को हुई थी। मनाने की उद्देश्य क्या है? मतभेद और विविधता में एकजुटता और सद्भाव के साथ रहना और कार्य करना। ठीक है, तो याद रखना international day of living together in peace. अगला क्वेश्चन है यहाँ पर विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, हाइपरटेंशन दिवस के बारे में बात हो रही है। तो इसे 17 मई को मनाया जाता है और इसका विषय जो है वो measure your blood pressure accurately, control it and live longer. ठीक है, लिव लॉन्गर है। इस बीमारी के बारे में लोगों को जागरूक करना और बचाव करना इसलिए है हाई। ठीक है, और इसलिए लोगों को ये दिवस मनाने के लिए कौन सा दिन तैयार किया है? 17 मई। अब है ग्लोबल एक्सेसिबिलिटी अवेयरनेस डेज़। तो ये ये जो है ये मनाया जाता है अठारह मई को, ठीक है। अब मई के क्यों बताए जा रहे हैं? क्योंकि मई का करंट अफेयर है इस बुक में और ये मई वाली बुक है इसलिए। उल्लेखनीय है ये दिवस प्रतिवर्ष तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है वैसे, और दिव्यांगजनों के लिए प्रौद्योगिकी को सुलभ और उपयोगी बनाना है, ठीक है, जो कि जो दिव्यांगजन होते हैं उनके लिए हर चीज़ सुलभ बनाना। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है सत्रह मई को। और ये है वर्ल्ड टेस्ट कम्युनिकेशन, वो tele communication and information society day, ठीक है, सत्रह मई 2023 को। Empowering the least developed countries through information and communication technologies, ठीक है, ये इसका फोकस है। उद्देश्य क्या है? सूचना और दूरसंचार प्रौद्योगिकी के लाभ के प्रति लोगों में जागरूकता पैदा करना और दूर दराज के इलाकों में रहने वाले लोगों को सूचना और दूरसंचार प्रौद्योगिकी सुलभ कराना, ठीक है। अब आईटीयू की जो स्थापना है वो 17 मई अठारह सौ पैंसठ को हुई थी। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस कब मनाया जाता है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका उत्तर है 16 मई को। 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट मनाया जाता है। 1960 में प्रतिष्ठित भौतिक शास्त्री, प्रसिद्ध भौतिक शास्त्री और इंजीनियर थियोडोर मैनर के द्वारा लेजर से पहले सफल संचालन की वर्षगांठ के उपलक्ष्य में इसे मनाया जाता है। राष्ट्रीय डेंगू दिवस इंपॉर्टेंट है, तो ये जो है 16 मई को मनाया जाता है। हमारे देश से रिलेटेड है। डेंगू को हराने के लिए साझेदारी का उपयोग करें, डेंगू के बारे में जागरूकता प्रसारित करना, डेंगू की बीमारी ना हो, ये सब है। ये जो बीमारी है वो इजिप्टी नामक मच्छर के माध्यम से फैलती है और मच्छर के काटने से प्रसारित होने से ये एक वायरल डिजीज़ है, इसको भी याद रखिएगा। इसके कारण क्या होता है, प्लेटलेट्स जो होती है हमारी ब्लड प्लेटलेट, वो तेज़ी से गिरने लगती हैं, उनकी संख्या कम हो जाती है, ठीक है। अगला है विश्व टूना दिवस। विश्व टूना दिवस जो है वो मनाते हैं दो मई को और टूना मछली के संरक्षण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसको दो मई को मनाया जाता है, ठीक है, मछली है। और इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा 2016 में की गई थी टूना से रिलेटेड। विश्व अस्थमा दिवस के बारे में पढ़ लेते हैं, तो ये कब मनाया जाता है? ये भी दो मई को मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये क्या है? अस्थमा के प्रति जागरूकता के लिए। वैसे इस दिवस को मई के प्रथम मंगलवार को मनाया जाता है। थीम क्या थी? अस्थमा केयर फॉर ऑल इस बार। और ठीक है, ये गैर संचारी रोगों में से एक है। बच्चों में सबसे सम सबसे सामान्य चिरकल चिरकालिक रोग है ये, लंबे टाइम तक ये हो जाता है बच्चों को, लंबे टाइम तक ये रोग रहता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस दिवस को मनाने की शुरुआत हुई थी अस्थमा से रिलेटेड। और इसके साथ साथ ये बता दें कि डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि तीन सौ तीन सौ उनतालीस मिलियन से अधिक लोग अस्थमा से पीड़ित हैं। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये ग्यारह मई 2023 को मनाया जाता है। School to startup ignite young minds to innovate इसका मुख्य विषय है।
ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। अगला है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कब मनाया जाता है? तो ये तेरह मई को मनाया जाता है। और इसकी जो थीम इस बार थी वो है जल पक्षी जीवन को बनाए रखना और संकटग्रस्त जितने भी प्रवासी पक्षी हैं और उनके आवास को संरक्षण देना और लोगों को जागरूकता फैलाना। इस दिवस, ये दिवस वर्ष में दो बार मई और अक्टूबर माह के दूसरे शनिवार को भी मनाया जाता है और ये 2006 से मनाया जा रहा है। Zero shadow day, zero shadow day कब मनाया जाता है? तो ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, कर्क और मकर रेखा के बीच प्रत्येक अक्षांश पर ये मनाया जाता है। ठीक है, ये घटना सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन के दौरान होता है, जो प्रत्येक वर्ष दो बार होता है। ठीक है, तो ये इस दिन सूर्य वस्तु पर ठीक लंबवत होता है, इसलिए ये जो है शेडो नहीं बन पाती है। मतलब सूर्य अगर हमारे सिर पर हो, जैसे ये मनुष्य है, तो यहाँ पर शेडो नहीं बनती, इसलिए जीरो शेडो डे ये मनाया जाता है। फिर है अमेरिकी राज्य में दिवाली के दिन सार्वजनिक अवकाश की घोषणा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो घोषणा की गई तो किस अमेरिकी राज्य में की गई? तो ये पेंसिल्वेनिया में की गई, पेंसिल्वेनिया में की गई और 26 अप्रैल 2023 को इसकी घोषणा हुई। इस राज्य के मंदिरों और कम्युनिटी सेंटरों में दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। विश्व थैलीसीमिया दिवस पूछा जा रहा है, तो ये 8 मई को मनाया जाता है। थैलीसीमिया एक बीमारी होती है जेनेटिक, ठीक है, लोगों को जागरूक करना। और मुख्य थीम थी be aware share care, strengthening education to bridge to thalassemia care gap. ठीक है, वंशानुगत देखो ये बीमारी है और ये एक क्रॉनिक ब्लड डिसऑर्डर है। इस कारण रोगी में जो रेड ब्लड सेल्स हैं उनमें पर्याप्त हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अगला है विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो है वो 8 मई को मनाया जाता है। ठीक है, रेड क्रॉस दिवस। और रेड क्रॉस जो के बारे में बात कर लें, ये 1863 में इसकी स्थापना हुई थी। गैर सरकारी संगठन संगठन है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका जो है मुख्यालय है। उद्देश्य क्या है? रोगियों, घायलों और युद्धकालीन में जो बंदी लोग होते हैं उनकी देखभाल करना। इसकी स्थापना जो रेड क्रॉस सोसाइटी की बात हो रही है भारत में, तो वो 1920 में हुई थी, जिसे हम भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल को मनाया जाता है और 2019 में इसकी घोषणा हुई थी और 25 अप्रैल को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राज्यों के प्रतिनिधियों और प्रतिनिधियों के कार्यों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मिडवाइफ दिवस, इंपॉर्टेंट है ये, तो ये 5 मई को मनाया जाता है और इसका विषय है together again from evidence to reality. इस दिन मिडवाइफ के कार्यों को मान्यता देने और माताओं और उनके नवजात शिशुओं को प्रदान की जाने वाली आवश्यकता देखभालों के लिए जागरूकता बढ़ाने से रिलेटेड है। अगला है विश्व एथलीट एथलेटिक्स डे, इंपॉर्टेंट है ये, तो ये 7 मई को मनाया जाता है एथलेटिक्स एथलेटिक्स डे। ठीक है, और ये मई माह में ही मनाया जाता है ज़्यादातर, और इस दिवस की तारीख प्रतिवर्ष बदलती ही रहती है, लेकिन मई में ही इसका जो है आता है। आई आई ए एफ के द्वारा ही निर्धारण किया जाता है। लोगों में खेल के प्रति जागरूकता बढ़ाना इसका उद्देश्य है, ठीक है। अगला है विश्व कार्यस्थल और स्वास्थ्य और सुरक्षा दिवस, तो ये 28 अप्रैल को मनाया जाता है और लोगों को अपने जो कार्य कर्मचारी हैं कार्यस्थल पे उनकी सुरक्षा और स्वास्थ्य के प्रति ध्यान आकर्षित करने के लिए इसको मनाया जाता है। विश्व पेंगुइन दिवस इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में, 25 अप्रैल को मनाया जाता है। पेंगुइन के प्रति उनके जो उनके उनके जीवन के प्रति खतरा और चुनौतियों को जागरूकता बढ़ाने के लिए 25 अप्रैल 2023 को मनाया जाता है, मनाया गया इस बार इसे। और पेंगुइन की 17 प्रजातियां विश्व में पाई जाती हैं और ये ज़्यादातर दक्षिणी गोलार्ध यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर में ये मिलती हैं। International girls in ICT day, तो ये जो है ये 27 अप्रैल को मनाया जाता है आईसीटी डे, और इस दिवस को प्रतिवर्ष अप्रैल माह के चौथे गुरुवार को आ, मनाया जाता है और इस बार ये 27 अप्रैल 2023 को जो है वो 27 अप्रैल को हुआ, ठीक है। वैसे ये अप्रैल के चौथे गुरुवार को मनाया जाता है, ठीक है। तो लड़कियों, युवा महिलाओं के लिए विज्ञान, ये देखो स्टेम आ गया। स्टेम तो मैं हर वीडियो में बताती हूँ, इंपॉर्टेंट है। साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और गणित के प्रति महिलाओं में रुचि जागृत करना। आईटीयू क्या चीज़ है, इसकी स्थापना 1865 में हुई थी, सत्ताईस सत्रह मई को, और जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। और जो इस बार जो 27 अप्रैल को ये जो दिवस मनाया गया, कौन सा दिवस? International day in ICT day, international girls day, girls है ना, international girls in ICT day. तो इसकी जो थीम थी जीवन के लिए डिजिटल कौशल, डिजिटल स्किल्स फॉर लाइफ। अंग्रेजी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 23 अप्रैल को मनाया जाता है। और ये जो है अंग्रेजी का इस्तेमाल करने को लेकर है। विश्व में हर चार में से एक व्यक्ति जो है अंग्रेजी बोल रहा है आजकल। 23 अप्रैल 2023 को इसे मनाया गया। ये दिवस पारंपरिक रूप से विलियम शेक्सपियर के जन्म दिवस और मृत्यु की तिथि के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र में फ्रेंच के साथ साथ अंग्रेजी जो है दो कामकाजी महिलाओं में से, वो कामकाजी भाषाओं में से एक है, ठीक है। भाषा, दो भाषाएं, एक फ्रेंच और अंग्रेजी संयुक्त राष्ट्र की। विश्व प्रतिरक्षण सप्ताह जो है कब मनाया गया? तो ये जो है 24 से 30 अप्रैल 2023 को मनाया गया और टीकाकरण से रिलेटेड था। इसकी जो थीम है वो है द बिग कैचअप, ठीक है। अगला है विश्व पुस्तक एंड कॉपीराइट डे, तो ये जो है 23 अप्रैल 2023 को मनाया गया, पुस्तकों के अध्ययन और कॉपीराइट की जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए। और इस वर्ष की विश्व पुस्तक राजधानी आक्रा थी जो कि घाना में है। यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ पचानवे से इसे मनाने की घोषणा की गई, ठीक है। विश्व पृथ्वी दिवस आप सभी को पता है, इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो ये कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है हर वर्ष। और पृथ्वी के प्रति जो है सजग रहें लोग और पृथ्वी की रक्षा करें, पृथ्वी में पेड़ पौधे ज़्यादा लगाएं, इन सब चीज़ों के लिए है। पृथ्वी पे जो प्रजातियां हैं वो बची रहें। और इस बार की दो हज़ार दो हज़ार तेईस की थीम थी इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट, ठीक है, ये थी। और एक 1970 से ये प्रतिवर्ष मनाया जा रहा है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इसकी घोषणा की थी। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, ये भी आपको पता होगा, 24 अप्रैल को हर वर्ष मनाया जाता है, ठीक है, ये। और इस वर्ष जो है, इस वर्ष इस दिवस का समारोह जो था वो रीवा मध्य प्रदेश में हुआ था और ग्राम पंचायतों को सशक्त करना इसका उद्देश्य है, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे पढ़ लेते हैं। पंचायती राज तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बहत्तर में, वो बानवे में इसको जोड़ा गया था हमारे संविधान में, ग्यारह अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची में, ठीक है। इस और, और ये अधिनियम जो है 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ था। पहली बार इसका 2010 में इसे मनाया गया था। 24 अप्रैल को यह अधिनियम लागू हुआ, इसीलिए हमारे देश में हर वर्ष राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। ये याद रखिएगा, तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में इस ये ग्यारहवीं अनुसूची के रूप में हमारे संविधान में इसे जोड़ा गया। विश्व प्रेस स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिवस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 3 मई को मनाया जाता है ये। और इस वर्ष की जो थीम थी इसकी, shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for all the human rights, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। प्रेस मतलब वही पत्रकारिता से रिलेटेड। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये जो है 1 मई 2023 को मनाया जाता है। अठारह सौ छियासी में इसकी शुरुआत हुई और श्रमिकों के अधिकारों के प्रति जागरूकता बढ़ाना इस चीज़ को लेकर है। भारत में पहली बार ये दिवस जो है चेन्नई में 1 मई 2023 को मनाया गया था। इम्पॉर्टेंट है ये। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसकी स्थापना 1919 को हुई, संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसी है और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। विश्व मलेरिया दिवस इम्पॉर्टेंट है ये, तो ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है। और इसकी थीम इस बार की जो थी 2023 की, time to deliver zero malaria, invest innovate and implement, ठीक है। 2007 में डब्ल्यू एच ओ ने डब्ल्यू एच ओ के जितने सदस्य थे इस दिवस की स्थापना की थी और भारत का लक्ष्य है 2030 तक मलेरिया को समाप्त करना अपने देश से, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस जो है वो 29 अप्रैल को मनाया जाता है और इसका उद्देश्य आपको सभी को पता है कि नृत्य के प्रति, त्योहारों के प्रति प्रोत्साहन करना, शिक्षा में इसका उपयोग करना, हमारी संस्कृति को बचा के रखना। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट के बारे में पढ़ लेते हैं। 1948 को इसकी स्थापना हुई और पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय है। विश्व पशु चिकित्सा दिवस 2023 के बारे में पढ़ते हैं तो ये जो है जो मनाया गया वो 29 अप्रैल को ही मनाया गया और पशु चिकित्सा के क्षेत्र में विविधता, समानता और समावेशी को बढ़ावा देना इम्पोर्टेंट इसका रोल था, ठीक है। वैसे ये दिवस प्रतिवर्ष अप्रैल के अंतिम शनिवार को मनाया जाता है, ठीक है। इस बार ये डेट थी। प्रयोगशाला पशुओं के लिए विश्व दिवस, तो ये जो है वो मनाया गया 24 अप्रैल को, ठीक है। इसके बाद अगला यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है एन टी आर ओ के नए अध्यक्ष, ये हम क्वेश्चन जो है अगली वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। आज केवल दिवस मैं लेके आई थी अप्रैल और मई से रिलेटेड। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।